सुहेल देव भरती समाच पार्टी के राश्री अध्याच और एक जमाने में अखिलेई श्यादव के सहयोगी रहे उम्रकाश राजबर ने इस बार उनके ही पार्टी के खिलाफ अपना प्रत्याशी उतार दिया है 2022 के विरानसभा चुनाव में अखिलेई श्यादव और जैन चौधरी के साथ मंच पर तमाम रेलियों को संबोधित करने वाले राजबर ने इस बार अखिलेई श्यादव की मैन पुरी और जैन चौधरी की खतौली सीट पर अपनी पार्टी के उम्मिदवारों की घोशना कर यह सीटें उपचुनाव के लिए खाली हुई हैं और यहाँ पर पास दिसंबर को वोटिंग कराई जाएगी इन दोनों सीटों पर चुनाव के लिए इलेक्शन कमिशन की ओर से अधिसूशना जारी कर दी गई है खतौली की सीट आरेलडी के खाते में गई है और यहाँ पर जैन चौधरी अपने किसी करीबी को उम्मिदवार बनाने वाले हैं महीं दूसरी और मुलायम सिंग्यादव के निधन के बाद खाली होई मैनपुरी सीट पर भी सुहल देव भारती समाज पारटी ने अपना प्रत्याशी उतार दिया है जहां तक सवाल आपने मैनपुरी चुनाव को लेके कहा तो दिखे जब पहलवान तयार है तो अखाड़े में तो लड़ना ही है तो तयारी आप उसको मान लीजी नगर निकाय के चुनाव को लेके मान लीजी या आप आगामी 2024 की तयारी को लेके मान लीजी उंप्रकाश राजबर की पार्टी की ओर से मैनकुरी की लोकसभा सीट पर रमाकान कश्यप को प्रत्याशी बनाया गया है वहीं खतौली की विधान सभा सीट पर रमेश प्रजापती को उम्मिदवार बनाया गया है पार्टी के राष्ट्री माहसचिव अर्विन राजबर की ओर से इस संबंध में एक प्रेस विग्यप्ती भी जारी की गई है माना जा रहा है कि उन्प्रकाश राजबर इन सीटों पर अखिलेश यादव के खिलाफ चुनाव प्रजार करेंगे फिलहाल राजबर किसी गडबंधन का हिस्सा नहीं है और उन्हेंने अपनी पार्टी के स्वतंत्रों मिद्वारों को यहां से उतारा है लेकिन माना जा रहा है कि अगर राजबर इन सीटों पर दमदारी से चुनाव लड़ते हैं तो अखिलेश यादव को इससे बड़ा नुकसान हो सकता है NBT Online की रिपोर्ट